हेलो welcome friends, मेरा नाम है अभिषेक शर्मा, मैं हूं आपका ऑनलाइन ट्यूटर। एक्सेल सॉफ्टवेयर के ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है और जिसमें हम डाटा वैलिडेशन सीरीज सीख रहे थे और ये डाटा वैलिडेशन सीरीज का पार्ट नंबर फोर है, जिसमें हम सीखेंगे आज टेक्स्ट लेंथ फॉर्मेट। मैंने यहाँ पे हेडिंग डाल रखा है। और अगर डाटा वैलिडेशन की बात की जाए तो हम जब डाटा वैलिडेशन पे जाते हैं तो यहाँ पे एनी वैल्यू के नीचे वोल नंबर से लेकर जो टाइम तक का ऑप्शन है, जिसमें whole number, decimal, list, date, time, ये सारे के सारे कंडीशंस हम सीख चुके हैं। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पता होगा। अगर पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रीवियस वीडियो का जो लिंक है वो डाल दूंगा, ताकि आप उस लिंक पे क्लिक करके जो मेरी पहले की जो वीडियो हैं, वीडियो हैं, प्रीवियस वीडियोज हैं, उन्हें देखकर सीख सकें। और बाकी जो आज का जो टॉपिक है वो टेक्स्ट लेंथ के ऊपर है। और टेक्स्ट लेंथ जब आप सिलेक्ट करते हैं तो इसके नीचे डाटा के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, जिसमें between, not between, equal to, not equal to से लेकर लेस देन और इक्वल टू, यानी कि बिटवीन से लेकर लेस देन और इक्वल टू तक के बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। जो आप यहाँ देख रहे होंगे हेडिंग में मैंने बिटवीन से लेकर लेस देन और इक्वल टू तक लिख रखा है और तीन यहाँ पे सीरियल नंबर में डाल रखा है, जिसके अंदर हम इसकी कंडीशंस को अप्लाई करेंगे। तो टेक्स्ट लेंथ चलाने के लिए मैं सबसे पहले बिटवीन का यूज करूंगा। तो मैंने एक से लेकर तीन तक का जो सेल है वो सेलेक्ट कर लिया सीरियल नंबर वाला, और डाटा वैलिडेशन पे क्लिक करके एनी वैल्यू के नीचे टेक्स्ट लेंथ का जो ऑप्शन है ये हम सेलेक्ट कर लेते हैं। पहला ऑप्शन आता है बिटवीन का, जिसमें मिनिमम और मैक्सिमम दिया गया है। मतलब टेक्स्ट का मतलब होता है कि अल्फाबेटिकल, अल्फाबेटिकल जो टेक्स्ट होते हैं, यानी कि जो टेक्स्ट में लिखे हुए, जो वर्ड में लिखे हुए जो कैरेक्टर्स होते हैं, उन कैरेक्टर्स को काउंट करके यहाँ पे डेटा इनपुट आप करेंगे। और अगर उससे जहाँ से जहाँ तक आप इसमें कंडीशन लगाएंगे वहाँ से वहाँ तक ही डेटा इनपुट होगी, अन्यथा डेटा में एरर आएगा। तो यहाँ पे जैसे पहली कंडीशन बिटवीन है तो मैंने मिनिमम में जो कैरेक्टर है वो फाइव डाल दिया और मैक्सिमम में जो कैरेक्टर है वो एट डाल दिया, यानी कि आप आठ, पाँच से लेकर आठ तक के जो कैरेक्टर के जो वर्ड हैं वही आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो मैं पाँच से आठ यहाँ पे डाल दिया। इनपुट और एरर क्या मतलब होता है, इनपुट होता है राइट के लिए, एरर होता है रॉन्ग के लिए। तो इनपुट में मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया आर और यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया you are right. इसी तरीके से एरर में जाते हैं, यहाँ पे हमने डाल दिया एक्स रॉन्ग के लिए और यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया you are wrong. अब मैं जब इसे ओके कर देता हूं तो यहाँ पे ये कंडीशन अप्लाई हो गई। हर जगह अभी जीरो वैल्यू है तो इस, इसलिए राइट का ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पे बिटवीन में पाँच से लेकर आठ कैरेक्टर तक आप इनपुट कर सकते हैं, ये इसमें ये बता रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ जैसे राम और एंटर करता हूँ तो ये तीन कैरेक्टर है, ये इनपुट नहीं हो पाएगा, you are wrong का मैसेज आ जाएगा। रिट्रीव पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे अगर मैं टाइप कर देता हूँ सपोज that रोहित, तो रोहित अगर हम लिखते हैं और एंटर मारते हैं तो देखिए रोहित में तीन दो पाँच कैरेक्टर है, इसलिए वो इनपुट हो गया है और पाँच से आठ के बीच वाली वैल्यू इनपुट होगी। तो मैं इसे आपको याद रहे इसलिए मैं इसे टेक्स्ट वाला इफेक्ट चला लेता हूँ और इस पर मैं एक कलर कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से, बोल्ड। अब यहाँ पे हमने लिखा है फाइव टू एट कैरेक्टर इसमें इनपुट होगा। अब यहाँ पे रोहित के बाद जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया सपोज that eight character, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ S U R E N D R A. अब इसमें हो गया आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कैरेक्टर है, देखिए सिलेक्ट हो गया। लेकिन अगर यहाँ पे मैं डाल देता हूँ नौ कैरेक्टर, जैसे मैंने डाल दिया सुरेंदर, यही लिख देता हूँ और पाल लिख देता हूँ पी एल, और मैं एंटर करता हूँ तो देखिए एरर आ गया। मतलब आठ से ज़्यादा वाली वैल्यू और पाँच से कम वाली वैल्यू नहीं इनपुट होगी। अब मैं यहाँ पे डाल देता हूँ सपोज राम पाल, तो ये देखिए इसमें हो गया तीन तीन छः और बीच में एक स्पेस, सात, सात कैरेक्टर हो गए और ये एक्सेप्ट हो गया। अब यहाँ पे नॉट बिटवीन, नॉट बिटवीन का मतलब है कि जहाँ से जहाँ तक वैल्यू डालेंगे वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो डाटा वैलिडेशन पे हम दोबारा जाते हैं सेटिंग में और एनी वैल्यू के जगह हम टेक्स्ट लेंथ और बिटवीन से नीचे नॉट बिटवीन और मिनिमम में हमने डाल दिया फाइव और मैक्सिमम में डाल दिया एट। आप चाहें तो इनपुट और आउटपुट मैसेज डाल सकते हैं और नहीं चाहते तो आप छोड़ भी सकते हैं, ये तब भी काम करेगा। तो यहाँ पे मैं यही चीज़ दोबारा टाइप कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं अगर पाँच कैरेक्टर यानी कि रोहित ही लिखता हूँ तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, देखिए। और मैं अगर सुरेंद्र लिखता हूँ, सुरेंद्र, तो आप देखेंगे ये भी एक्सेप्ट नहीं करेगा क्योंकि ये आठ कैरेक्टर है। पाँच से आठ वाले कैरेक्टर नॉट एक्सेप्टेड होंगे नॉट बिटवीन में। तो मैंने यहाँ पे तीन कैरेक्टर डाला, सैम एक्सेप्ट हो गया, S H Y A M Shyam Singh डाल देते हैं, एक्सेप्ट हो गया, क्योंकि इसमें पाँच तो यहाँ पे हो गए कैरेक्टर और आपके पाँच यहाँ हो गए, पाँच पाँच दस, आठ से ज़्यादा हो गया। अगर मैं यहाँ पे चार कैरेक्टर चलो डालता हूँ, रवि एक्सेप्ट हो गया, यानी कि पाँच से कम और आठ से ज़्यादा वाले। ऐसे ही इक्वल टू मतलब बराबर रहे, तो डाटा वैलिडेशन एनी वैल्यू की जगह टेक्स्ट लेंथ और बिटवीन में इक्वल टू यानी कि बराबर, और मैं बराबर की लेंथ का कैरेक्टर डालता हूँ पाँच, पाँच कैरेक्टर के बराबर होना चाहिए। अब अगर मैं पाँच कैरेक्टर से कम डालता हूँ, जैसे सैम एक्सेप्ट नहीं करा, मैं डालता हूँ सुरेंदर, सुरेंदर, तो एक्सेप्ट नहीं किया। इसका मतलब ना पाँच और ना आठ एक्सेप्ट कर रहा है। मैं अब वो डालूंगा जो पाँच के बराबर हो, जैसे राहुल एक्सेप्ट हो गया, जैसे सोनम पांच कैरेक्टर एक्सेप्ट हो गया, जैसे आयान एक्सेप्ट हो गया। इसी तरीके से ये हो गया पांच कैरेक्टर वाला। इससे नेक्स्ट वाला चलाते हैं नोट इक्वल टू, यानी कि वो जो वैल्यू आप इनपुट करेंगे वो उस वैल्यू से अलग होनी चाहिए। जैसे नोट इक्वल टू में मैंने लेंथ डाल दिया पाँच ही डाल देते हैं। अब पाँच वाले एक्सेप्ट नहीं करेगा। मैं यहाँ पे अगर डालता हूँ राहुल तो एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। देखिए सोनम एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। और अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ पाँच से कम, राज राम डाल देता हूँ, एक्सेप्ट हो गया। ये देखिए पाँच से कम है, एक्सेप्ट हो गया, मतलब पाँच वाले एक्सेप्ट नहीं करेगा। फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया suppose that not equal to में सुरेश, ये लो एक्सेप्ट हो गया। और हम डाल देते हैं सचिन पाल, लो सचिन पाल, ये हो गया ज़्यादा, एक्सेप्ट हो गया। यानी पाँच कैरेक्टर से ज़्यादा वाले या पांच कैरेक्टर कम वाले, पांच वाले नहीं एक्सेप्ट करेगा, इसमें पांच वाले एक्सेप्ट कर रहा था। Greater than data validation, any value की जगह टेक्स्ट लेंथ और ग्रेटर देन सेलेक्ट मिनिमम, तो हम यहाँ पे डाल देते हैं आठ कैरेक्टर सपोज कि आठ कैरेक्टर से ज़्यादा वाले एक्सेप्ट करें। अगर मैं आठ कैरेक्टर ही डालता हूँ, जिसमें आठ कैरेक्टर था सुरेंद्र में, तो S U R E N D R A, आठ कैरेक्टर है, एक्सेप्ट नहीं किया। आठ से ज़्यादा वाले एक्सेप्ट करेगा, मैक्सिमम होने चाहिए एट कैरेक्टर से। तो हमने यहाँ पे डाल दिया सपोर्टेड राम कुमार, अब ये हो गया एट से ज़्यादा। और ऐसी मैंने यहाँ पे डाल दिया शंकर लाल, एक्सेप्ट। ऐसी मैंने डाल दिया Nihal Chand, C H A N D. तो आप देख रहे हैं कि इसमें मैंने स्पेस के साथ भी सरनेम के साथ यूज करा तो भी एक्सेप्ट करेगा, इसीलिए मैंने सरनेम के साथ डाला यहाँ पे। अब लेस देन, कम से कम, तो मैंने ये वाला एरिया सिलेक्शन करा, डाटा वैलिडेशन पे गए और मैंने यहाँ पे डाल दिया टेक्स्ट लेंथ और यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया लेस देन। लेस देन में हमने यहाँ पे वैल्यू डाल दिया पाँच, मतलब पाँच से कम वाले एक्सेप्ट करने चाहिए। जैसे मैंने अगर पाँच ही डालते हैं हम, जैसे पाँच कैरेक्टर है Rahul, R A H U L, accept नहीं किया। अगर मैं पाँच से कम डालता हूँ सैम, एक्सेप्टेड, मैंने डाल दिया एल एक्स, एक्सेप्टेड, और चार कैरेक्टर हो गए। और ज़्यादा वाले डाल के देखते हैं Surendra, Surendra, enter, not accepted, मतलब पाँच से कम ही एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पे हमने डाल दिया चार कैरेक्टर का यस, तो ये पाँच से कम वाले थे। अब अगला आता है ग्रेटर देन और इक्वल टू, यानी कि या तो बराबर हो या ज़्यादा हो। तो मैंने सेलेक्ट करा और डाटा वैलिडेशन, टेक्स्ट लेंथ और ग्रेटर देन और इक्वल टू और मिनिमम, यहाँ पे हमने डाल दिया एट कैरेक्टर, लिख भी लेता हूँ नीचे एट कैरेक्टर। अब यहाँ पे क्या है, अगर मैं यहाँ पे एट कैरेक्टर से ज़्यादा डालता हूँ, पहले तो एट कैरेक्टर ही डाल के देखते हैं, सुरेंदर एट कैरेक्टर हो गया, एक्सेप्ट हो गया। पहले एट कैरेक्टर इसमें एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। अच्छा, अब यहाँ पे मैं डालता हूँ सुरेंद्र के बाद सपोर्टेड जुबैर, Zubair, Zubair A I R Ali, accept हो गया। और रोहन G A U T A M Gautam, मतलब सरनेम के साथ भी एक्सेप्ट करेगा, लेकिन एट कैरेक्टर से ज़्यादा वाले। अब मैं यहाँ पे सेलेक्ट करा और मैंने डाटा वैलिडेशन एनी वैल्यू की जगह टेक्स्ट लेंथ और यहाँ पे लेस देन और इक्वल टू, यानी कि या तो बराबर हो या तो कम हो, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया पाँच और ओके। अब पाँच से कम वाले एक्सेप्ट करेगा। जैसे मैंने यहाँ पे अगर पाँच से ज़्यादा डाल देते हैं, जैसे हमने डाल दिया पाँच से, यहाँ पे पाँच लिख देते हैं पहले तो ये, और पाँच वाले हैं जैसे राहुल, एक्सेप्ट हो गया। और अगर मैं पाँच से ज़्यादा लिखता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया S A M double E R, ये हो गए तीन तीन छः, नॉट एक्सेप्टेड, देख लिया। अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ तीन कैरेक्टर वेद हो गया। अगर मैं डालता हूँ रेहान हो गया। अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ मनन तो हो गया। तो इस तरीके से जो टेक्स्ट जो इसका फॉर्मेट है वो ऐसे यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आया होगा। और अगर वीडियो देखने में या समझने में कोई परेशानी होती हो तो आप वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड करके एक बार चला लीजिएगा। अगर फिर भी कोई क्वेरी रहती है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा। जब भी मेरे पास टाइम होगा मैं उस क्वेरी का सोल्यूशन करने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, फ्रेंड को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।